नमस्कार दोस्तों, स्टडियाई क्यूमा आप सभी का स्वागत है, मैं हूं डॉक्टर महीपाल राठोड और आज हमारे साथ मौझूद है डॉक्टर कृती भारती कृती जी भारत में बाल विवा को रोकने के लिए बहुत थी बड़े स्तर पर काम कर रही है इनका ट्रस्ट है सार्थी फांडेशन जिसको ये खुच चलाती है, इसकी मैनेजिंग डिरेक्टर भी है और फांडर भी है और इन्होंने हजारों बाल विवा को रोकने के लिए लोगों से प्रण करवाया है और चाइल्ड मैरेज एनल्मेंट यानि की बाल विवा को निरस्त करवाने के लिए इनका नाम कई बुक अफ रिकॉर्ड में भी शामिल किया जा चुका है तो कृती जी सबसे पहले मैं आपका स्वागत करता हूँ Study IQ प्लाटफॉर्म पर खमा गणी साँ खमा गणी पृती जी जोदपूर से हैं बिल्कुल मेरे पडोसी जिले से बिलॉग करती हैं हम दोनों एक ही राज्य से हैं कैसे इन्हों ने चुनौतियों से पार पाते हुए समाज में एक बदलाव लाने की कोशिष करी है पिछले कुछ सालों में तो आज हम इनके बारे में और इनके काम के बारे में इन से बात करेंगे तो कृती जी सबसे पहले थोड़ा अपने बारे में हमारे दर्शकों को बताईए कि आप कहां पर जन्मी आपका बजपन कैसा रहा इस बारे में थोड़ा ब्रीफ ली हमें बताईए और हमारे सब्सक्राइबर्स को एनलाइटिंग कीजे किस तरह की चुनौतिया आपने फेस क दौराद मैंने कई जिलों का पानी पिया है तो मैं मारवाड और मेवाड की बेटी एक तरह से आप मुझ अपने सकते हैं मेरा जन गुजरात में बड़ोदा में हुआ था लेकिन मैं महां सिर्ट केवल साथ दिनों के लिए रही इसके बाद वापस राजिस्थान आना हुआ और अब राजिस्थान को आगे बढ़ना की कोशिच कर तो मैंने कुछ न्यूस आर्टिकल्स में पढ़ा था कि आप बच्पन से ही आपके काफी संगर्षपून आपका जीवन रहा था उसके बारे में आप खुद अपने शदों में हमारे दर्शकों को बताएं कि क्या चुनौतिया आपने फेस करी दूरिंग यॉर चाइल्ड़ोड नेकि चुनौतिया तो शायद जन लेने से पहले ही म मेरे पादर ने मुझे अबैड़िट कर दिया था और उसके बात कोई नहीं चाहता था कि मेरा जन नेरे विलेटिब्स चाहते थी कि मेरी मदर की सेकेंड मैरज हो और लेकिन इस दौरान जो अबॉर्शन का जो मेडिकल टाइम होता तो निकल गया इस सवज़ से मेरी मदर का और अबॉर्शन नहीं हो वो कहते हैं ना जाको राखे साहियां मार्श अबॉर्श तकेला को मेरे जिंदगे में इस कहवत का बहुत-बहुत बढ़ा रोल है और शायद इस कहवत मेरे जनमने से पहले से लेकर आज तक मुझे हमेशा बचाया है और कैते हैं कि जिसको प्रभब नहीं हो पाया, उसके बाद बहुत, क्योंकि मेरी मदर इतनी प्रेशराइज थी, तो मेरा जन जो है, वो 7-month-born baby, pre-mature baby के लिए पूरा एक स्थर्मी सिचुएशन था, या तो माँ को बचाएगी या बच्चे को बचाएगी, पर फिर वही बात ली, जा कर आखे साह या मार सकेना को, और मेरा जन हुआ, जनमने के बाद भी मुझे किसी नहीं किया, फिसिकल अभ्यूस था, वर्बल अभ्यूस था, को मेरा चहरा नहीं लेता था, कोई मेरी शकल देखके रस्ता बदल देता था, फादर को लेकि कई गालिया मैंने सुनी है, और, मतलब आप ज अभ्यूस और एक्स्प्रोइटेशन को अभ्यूस था जब मैंने शायर अभी सीदी भी नहीं सेखी होंगी, और उस मुझे पे मैंने अभ्यूस था, अभ्यूस था, जैसे मैंने बताया, चलता रहा समय और, दस ताल की एज में, मुझे पॉजन दे लिया गया, उस पॉजन का असर ये रहा, कि मैं बैड़ लटी यहां पर भाही जाप राखे साहियां मार सके ना कोई, और मैं इस तरह से बिस्तर पर आ चुके थी, कि नह मैं चल सकती थी, नह मैं बैठ सकती थी, करवट ले सकती थी, इवें अपने अपने देली उटके जो काम है, भी नहीं कर से थी मुझे याद है मेरी मदर ने चार तरफ जो संभग हो सकता था वो इलाज के लिए मेरी मदर मुझे लेकर खूँ चाहे वो ऐलोपाथी हूँ, जाए भूपएठी हूँ, और जैसे का भारत हुआ परचले थे, जाड़ फूख वो तक करवाया गया, कि शायर कुछ ओपर की लेकिन डाइगनोसिस कोई नहीं कर पाया, एम से लेकर, जितने बड़े-बड़े आप नाम सोच सकते हैं, सब जगे मुझे दिखाया गया, लेकिन मेरा कहीं डाइगनोसिस नहीं हो पाया, केसे हुआ क्या है, उसके बाद मुझे रैकी थारपी से ठीक गया था, मेरे गुरू ह तो देण के दोछन डाइगनों गयं हो और इस दोरान कई बार जाएगनोन देख दूनारी हो ख़कीरायू च्छी हém से बोद्यक्टे हो ख़की मेरा कैसिता है, उसके बाद मैंने वापस बाराइस साल के गुंद्रे में चलना से पॉँद्र यह साथ बहुत कम होंगे लोग जिनने याद होगा कि उन्हें अपने जीवन का पहला कदम कर से रखा मैं उन में से एफ हूँ क्योंकि मेरा वापस जन्म हुआ था उसे और मैंने अपने जीवन का पहला कदम रखा रखा वो जा आज भी आगे आद हैं आपको याद नहीं होगा बड मुझे याद मैंने फिर से वाकर से चलना सीखा फिर से गोडालय क्रॉलिंग करना सीखा फिर से होकी के सहारे चलना सीखा एक तरह से अपने जीवन की वापस शुरुआदी उसके बाद जीवन में बहुत जादा फ्रस्ट्रेशन बहुत जादा नेगटिविटी भाद चुकी थी तो सबसे पहला जो रेवलिशनेरी स्टैफ है मैं अपनी जीवन का वो यह है मैंने अपना सरनेम चेंज कर लिया बहुत तंग आचुकी थी इस डायलोग से यह उसकी बेटी है यह उसकी बेटी है तो अपनी अपनी इच्छा गुरुदेव के सामने जाहिर की उनोंने नए सरनेम के साथ मुझे अलग्रित किया वुथ हम भार्तु और मैं भारत की बेटी बन रही है सभी जातपाद सभी धर्मों से उपर उठकर मैं सिर्फ पर सिर्फ आज भारत की बेटी है लेकिन संगर्शों का जो दौर था वो खद नहीं हो मैं मेरे साथ चीजे वही चलते रही तो मैं जो मेरे गुनुदेव थे श्री स्वामी ध्रमादन परमत जिन्होंने मुझे ठीक किया उनके साथ दो साल उनी एक तरह से संतों के साथ लेहना में स्टार्ट करते है संतों की दरद जीवन बिताया दो साल लोगों को रैकी जिकित्सा देती थी ठीक करती थी तरह की काम करती थी वहां पर योग और इन सब चीजों में इंपॉल्ड इसके बाद मेरी मदर मुझे वापस इस materialistic world में लेके आई की कि तुम 18 तक मेरे साथ रहूं उसके बाद तुम्हें जो करना है करना एक बार तुम वापस चलो and she was the person जिन ने कहा कि नहीं तुम एक बार वापस education से लिंग एको education होना चाहे संत्वगनों चाहे किसी भी उसमें जाओंपट आपको education जरूरी है so लेकिन मैं 14 साल की हो चुकी थी और problem सबसे बड़ी यह थी कि जिस class यानि 4 standard में मेरा जब पढ़ा ही छूटी उसमें अगर मैं वापस जाती तो बहत जादा मेरे लिए problems होती क्योंकि age differences आ जाते हैं so मेरी मंदर ने मुझे 4 standard से सीधा 10 standard मैंने jump किया 4 standard से 10 standard का जो बड़ा jump होता है class का वो मैंने लिया शायद the basics जो है education के वो किसी दौरान पढ़ाए जाते हैं मेरे लिए बहुत मुश्किल था उस तौरान यह समझना कि maths और science में हो क्या रहा है English के alphabets के अलवा मुझे 10th में कुछ आता नहीं था तो इन सब चीजों को struggle करके 16-18 घंटे मैंने उस समय लगातार पढ़ाई ही कि time table को होता है मेरा time table को follow किया इस time उठोंगे this time सोंगे this time खाणा खाऊंगे this time पढ़ोंगे this time इस subject को देना है यह subject easy है इसको कम देना है इस subject tough है इसको देना है इस अलगा time table और plan out करके मैंने वापस पढ़ाई, स्टार्ट की, नेगटिविटी मेरे चारों थी, यह नहीं कर सकेगी, यह नहीं कर सकेगी, सिर्फ मुझे और मेरी मदर को विश्वास था, कि मैं कर लो की, हाला कि विश्वास था, लेकिन एक दमाग में आपके नेगटिव चीज़े ज़रूर आती हैं, बड़ उसको ओवरकम किया, और मैं एक टैन्थ क्लियर किया, मुझे आज भी याद है, खुशी के आशू, यह जो कहावते हैं, यह मैंने उनको चरीतार्थ होते हुए देखी है, कि जब टैन्थ का रिजल्ट आया है और उस में उस ताइम पे अगबार में रोल नमबर छपते थे, तो पहली बार रोल नमबर मिला, दूसरी बार नहीं मिला, तीसी बार वापस मिला, तो उस दौरान जो मिलता और खुशी के आशू आजाते, आज मेरे पास पीएषडी की डिग्री है, मैं और भी बहुत सारी डिग्रीस के ले चुए, पोस्ट डॉक्त चल गया है, लेकिन उसके बावजूब टैन्थ का जो रिजल्ट रहा, वो मेरी दुनिदीगी का सबसे बड़ा रिजल्ट था, चैद उसी ने मेरी लाइफ को एक मेरे टीचर्स ने मुझे सपोर्ट किया, मेरा बेक ग्राउंड बता था, उन्हें मुझे एक तरह से वाफस तयार किया, कि मैं पब्लिक स्पीकिंग के लिए तयार हो सुकूं, मैं डिबेट कॉमपुटिशन में जा सकूंग, और मैंने उसमें इसमें अपनी स्कूल को रिप उसके बाद कोस्ट ग्राजुएशन चला, इस दौरान मैंने कई NGOs के साथ काम करना स्टार्ट किया, और जब मैंने दूसरी NGOs के साथ काम करना स्टार्ट किया, तो I realized कि वो लोग रूट लेवल पर वर्क नहीं करना चाहते हैं, चाहते हैं कि आप एपर वर्क करिए और उस ची मैं बूटी एज मैं इस पिल्ड में आई हूँ तो मेरे네, मेरी इछा थी कि मैं अगर तो उसका पुछ रजल्ट युको चेंज आए, सिर्फ बोलने से बातों में जो हम बाते करते हैं वहीं तक सीमित नहीं रहे, मैं कुछ चेंज लेकर आसे ऐ को कई बटलावला से। सार्थी तरस्टी पहनी नेवपड़ु और गânciaर्शन सेशिघ्थ था यह वह अध्युव महत जनुद और wrestling वे निर्श्ट टराने के कारण सुर्ख्यों और अगये, सिफ नैशनल यहない। internationally हमारा काम nationally ही नहीं, internationally हमारे काम को रिकरनाइज किया जाएगा तो आपने जैसा बताया है कि आपने कई इंजियो के साथ काम किया फिर उसके बाद आपने अपना और्गनाइजेशन शुरू किया तो यह आपने काफी यंग एज में चाट किया कईयों का सपना होता है कि हम समाज में, देश में बदलाव लाना चाहते हैं तो बेशक वो services के दूरू, civil services के दूरू ऐसा बदलाव लादना चाहते हैं लेकिन अगर कोई उस रास्ते पर ना जाकर आप वाले रास्ते को चुने, जो कि मेरे ख्याल से एक और डारेक्ट तरीका है तो वो कैसे स्टार्ट कर सकता है क्या एक NGO स्टार्ट करना बहुत चुनाती पून काम है या फिर बेश में असानी से उसे स्टार्ट किया जा सकता है महिपाल जी, मैं आपको बदाना चाहूंगी मैं इना जानी मुझे हैंगी मिरे मदर चाहती ही कि मैं आईरक्ण है को मैंने हमेशा लेवन से मैं हमेशा टॉप इन सब से लेफी कि आपकोहूर्ट का बाद में के जो तो सबका होता है कि जो तोपर की लिस्ट में है कि वो RSIS की तरफ जर्फ ही उसका जुझान होगा वो उसी तरफ जाएगा बट आम यकीन नहीं मानेंगी कि मैंने जर्फ कि मैं एक भी कॉम्टिटिशन एक्षाम देखिया नहीं मुझे नहीं करना मुझे जो बदलाव लाना है वो मैं एक अद्मिनिस्टरिट पोस्ट पिर आपर नहीं लासबकी क्यूंकि मैंने यह देखा है कि कई जगर पर यह सिचुएशन मुझाते है कि आप मेरा हमेशा से यह रहा है कि मैंने कभी बीड को पॉलो नहीं किया एक नहीं रहा बनाने की कोशिश की है कि खुद भी उस रहा पर चलो हाला कि कई बार तो मुझे शुरुआत में तो ऐसा लगता था कि मैं जिस रहा को बनाने चले हूं यहां तो रहा ही नहीं यह सड़क तो दूर मुझे जमीन तक यहां पर क्रियेट करनी है लेकि आप मानेंगे नहीं कि उससे आपको जो इंटनल साथिस्क्षाक्शन होता है कि यहस, you have given something to the society, आपने वाफस एक betterment society को दिया है, वो बहुत important है जब आप बात कर रहे हैं छोटी एज में यह सब स्टार्ट करनी को सबसे बड़ी problem आती है जब आप इस तरह कहीं जाके काम करने की कोशिश करते हैं क्योंकि कहीं न कहीं government हर चीज के साथ लिंक है तो आप जब जाते हैं तो आप चोटे से छोटी लड़की है उसके लिए सोशल वर्कर होने के लिए आपको सबसे जादा चाहिए सफेद बाल, सफेद सारी, एक हमारे समाज में बना दिया किया है कि आप सोचल वर्क का मतलब सफेद सारी, सफेद बाल, एजेड होनी चाहिए और वही सोचल वर्क कर सकते हैं अगर आप जिद कर लें कि अगर आप जगे पर उसी जगे पर वार करें उसी जगे पर अपना हतोडा मारें जव आपको रिजल्ट चाहिए तो मुझे नहीं लगता कि कोई छोटी एज में भी अच्छा चीवन नहीं कर सकता अचीवमेंट के लिए ज़रूरी है आपका जिल्ट करना आपका थोड़ा सा अपने एक तरसे जिसे हम जुनून कहते हैं अग्रेशन कहते हैं उसे अपने काम में लेकर आना और कंसिस्टेंसी अगर आप एक बार करके छोड़ दिया उसका रिजल्ट आपको नहीं करिए आपको एंरोल नहीं किया इंवाल्व नहीं किया तो आप उस चीज को मिस कर जाएं तो यह बहुत दरूरी है कि आप लगाता है उस चीज को करें तो कोई भी बहुत अच्छी रिजर्ट लेकर आ सकता है और मुझे नहीं रबता कि एज मैंटर करती हैं मैं ऐसा मानते हूं कि आप किसी भी उम्र में पढ़ सकते हैं आप किसी भी उम्र में एंजियो स्टार्ट कर सकते हैं आप किसी भी उम्र में जो आप दिल से करना चाहते हैं वो कर सकते हैं और बदलाव लेकर आसे तो आपने अपने organization सार्थी के माध्यम से कई बाल विवा रुकवाए हैं लेकिन एक चीज जो मुझे काफी interesting लगी कि आपने बाल विवा को निरस्त करवाया है Child Marriage Annelment यह Annelment क्या होता है इसके बारे में थोड़ा हमें बताईए और यह कैसे किया जाता है इसके लिए कानूनी कारवाई क्या है और आप लोग कैसे एनल करवाते हैं किसी बाल विवा को जब बाल विवा की हम बात करते हैं तो हम सारी किताबी अगर लैंविज की बात करें तो उसमें आता है कि बाल विवा हमारा पूरा physical, psychological, mental सब कुछ हमारा भषब करते हैं अगर वेरे व्यूस में तो मेरे लिए child marriage victim, sexual offense का भी victim होगा domestic violence का भी victim होगा education deprived होगी, health deprived होगी सारी चीजे जो आप सुन रहे हैं child labor बन जाएगा सारी चीजें आपने इसुश सुन रहे हैं वो सब आपको चाइड मैरेज में देखने को तो ये अपने आप में एक ऐसा इस्यो है कि इतने जादा मुद्दे होते हैं, इतने सारे मुद्दे एक ही मुद्दे में शामिल है, यानि कि चाइड मैरेज कितना जादा कुरुशन है, लेकि अभी तक बातचीत ये थी कि अभी इसे ने इंफॉर्म किया चाइड मैरेज के लिए तो गए और चाइड मैरेज रुखा तो लेकिन जिन बच्चों की चाइड मैरेज नहीं रोका नहीं जा सका चाहे इंफॉर्म नहीं कर सके या फिर अफिसर्स अपना काम नहीं कर सके उन चाइड मैरेज में विक्टिम्स को र पड़ता है पूरी जिन्द की रूप उसी चाइड मारेज में काटना पड़ता है 2012 में मिल्पास एक केस आया उसमें वो बच्ची गॉना एक रस्म मोती है मुकलावा जिसमें बच्ची को सवाल बेजने की रस्म मोती है कई बार ऐसा होता है कि चाइड मारेज बच्च्पन में कर जाती है उसके बाद जब प्यूबर्टी एज या बड़े होने की चोव एज उस एज में गॉना यानि मुकलावे की तरस्म की जाती है यानि बेजा जाता है तो वो बच्ची आई कि मैं उस सवाल में नहीं जाना चाहती तरवा उसके अपने रीजन्स थे कि वो क्यों नहीं जाना चाहती लेकिन जब उसने कहा कि आप मेरा गॉना रुकवा दीजे तो एक साल या 6-8 महिने का रिजर्ट है 6-8 महिने के बाद उसको फिर वही प्रॉब्लम आई भी कि अब वापस सवाल वाले आ रहे हैं वापस उसको गॉना के लिए प्रेशर कर रहे हैं तो परमाने भी लीशन धूंड़ा था मुझे कि जब हमें पता है जब हमें ये अच्छी طरब से पता है कि चाहिड मैलच खराब है ये बच्चों का प्रिजिम्टन फिंचर दिस्ट्रॉई कर रहा है तो बच्चे चाइड मैनेज में क्यों है क्यों बच्चे चाइड मैनेज में सोखित होते हैं तो उस पर्मानेट सलुशन को दूढने के लिए मैंने काफी रिसर्च पढ़े कुछ बुश बच्च अलग अलग चीजों को बो ।ो बोटू किया ऐसे में मुझे चाइड मैनेज अनल्मेंट के वारे में बता चला Prohibition of Child Marriage Act 2006 के अदर इसका प्राखधान तो मैंने कुछ लॉयर्स, कुछ मजिस्ट्रेट्स, कुछ इंट्लेक्शुल से बिस्टस किया कि क्या हो सकता है कि Child Marriage Ennelement कैसे हो सकता है तो लोगों ने का अभी तो हुआ भी तौक हुआ नहीं है तो हम बता नहीं सकते, आप ऐसा करो डिबोर्स में नहीं चाहो। दिवर्स अपने आप में एक सोशल स्टिग्मा था, मैं जिस मैर्ज को मनवाना नहीं चाहती उसमें उसको डिबोर्सी के रुप में बच्ची को मजा झालते हिए अंदे अधिरी कमने मेंटर कर रहे थी, जितने हैं इस लगश्ट हैं मैंने नहीं में कर दिया तर्ट को एल कुछ रही हो और इंडिया का फॉर्स्ट चाह्यं मैरे जनलमेंट था फर्स Child Marriage Ennelement था, उसे लिंका बुक आफ रिकॉर्ड में दर्च किया गया, वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्च किया गया, तो कि ये पहली बार हुआ कि चैड्ड मैरेज भोग था, जोखने तक ही सीमित नहीं है, चैड्ड मैरेज को आप कैंसल भी करा सकते हूं, जिन बच्चों क पहले child marriage हो चुकी है, उन बच्चों का बाल विवा कैंसल कराया जासे है। प्रविबिशन ऑप चाइल मैलेज अग्ट प्रावधान है। सक्षिन 3 कहता है कि कोई भी बच्चा जिसका बाल विवा हुआ है, वो नाबालिग या बालिग होने के दो साल के अंदर तक अपना बाल विवा निरस्ट करवा सकता है। अपना बाल विवा शुन्य यानि कैंचल करवा सकता है। और जब ये शुरुवात हुई पहले बाल विवा निरस्ट से लेकर आज तक तो जोर्पुर में सबसे पहला बाल विवा निरस्ट हुआ, राजस्थान में पहला बाल विवा निरस्ट हुआ, वही राजस्थान जो पूरे अटेश में लीडिंग स्टेट है, जहां सबसे जादा बाल विभा निरस्ट होए हैं, और हमें बच्चियों को बाल विभा से मुक्ति दिला करें, एक तरह से उन बेडियों को तोड़कर उनको एक ऐसा उड़ा, एक ऐसे आसमान में उरान देने की कोशिश की है, जहां बिना सोशन की कोशिश. वो किसी ने किसी रूप में रिहाबिलिटेट हो और पूरी तरह से रिहाबिलिटेट हो, रिहाबिलिटेशन प्रॉसेस उसी समय स्टार्ट हो जाता है, जब कोई बच्ची हमारे पास आती है, अनलमेंट के, उस दौरान उसकी काउंसलिंग, उसकी फैमिली की काउंसलिंग, Community Counseling, Communities में आपने अगर जाती पंच्व का नाम सुना होगा, तो वो सबसे बड़े हमारे बड़े सबसे बड़े बारियर है, Speed Breaker है, वो नहीं चाहते कि Child Marriages खत्म हो, जब कोई बच्ची Child Marriages अनलमेंट के लिए आगे आती है, तो उसकी Family पर उस पर बड़ा सा दंड लगा देते हैं, 16 लाग का, 20 लाग का, 10 पंदा, जितना मन करता है, वो दंड लगा देते हैं, और अगर वो दंड नहीं भढ़ते हैं, तो उनने जाती भाहर कर दिया जाता है, situation इतनी crucial हो जाती है कि वो किरणा से राशन भी नहीं ले पाते हैं, उनके रिष्टेदारी में आनर जाना मन दू जाता है, बहुत जादा उनकी लाइफ को pathetic बना देते हैं, जबकि Supreme Court भी कहता है कि आप जाती पंच-पंचायथी नहीं कर सकते, जाती पंच-पंचायथी करना अब है इली इलग है, आपके अभी जितने शोता मुझे सुन रहे है, जितने listeners अभी मुझे सुन रहे है, जितने तो उनके उपर डंड लगा रहे हैं, तो उस डंड को मत चेले, आवाज उठाएए, एफ आयर दर्च करवाईए, उनको सदा दरवाईए, कि वो गलत काम करें, किसी भी जिंदगी का फैसला लेने का हक तिर्फ और तिर्फ पोर्ट को है, जो कानून के अंतरगर स्थापत है, हमारे हर जिले तालुका के अंदर स्थापत है, कोई और किसी की जिंदगी का फैसला नहीं ले सकता, खास कर चाकी पंच तो बिल्कुल भी नहीं ले सकते, यह इल्लीगल है और इल्लीगल चीजों को सपोर्ट करना भी इल्लीगल कांध कर दगर आता है तो मैं आपको बता रही थी कि जब कोई बच्ची हमारे पास आती है तो हमारा उसके साथ काउंसीलिं का प्रोस्स स्टार्ट हो जाता है काउंसलिंग में उसकी काउंसलिंग, फैमिली की काउंसलिंग, क्योंकि फैमिली डरती है बच्ची को सपोर्ट करने में, कि हम ऐसे बच्ची और बच्चों, इवन लड़कों को भी, कि अगर हमने किया तो हमें जाती बाहर कर दिया जाएगा, तो कि काउंसलिंग, हम लोग कई जाती पंचो के भी काउंस्लिंग करते हैं और कोशिश करते हैं कि बच्ची के इस फैसले में फैमिली और कम्मिनिटी उसके साथ इस दौरान मेरी एक फीस आती है कोई भी बच्ची मेरे पास आती तो वो पुछती है यहां से आपको बहुए से अपको पढ़ाई छूट गई किसी भी कारण से आपको बहुत जूट गई आपको वही से एजुकेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी और कंटिनूस आपको पढ़ना पड़ेगा यही मेरी प्रफूस और education से link इसलिए भी बहुत जरूरी है क्योंकि हम भारतेश में रहे हैं अगर आप educated नहीं है आप empowered नहीं है आप एक malpractice child manage से तो मैं निकाल लोगी लेकि यहाँ इतनी सारी अलग-अलग कूप रथाएं हैं अगर आप अपने आप में empowered नहीं हुए तो आप अपने आपको नहीं निकाल से तो इन सिचुएशने ते और ही हम बच्चियों को उनकी करियर से जोडने की कोशिश करते हैं मेरी कुछ बच्चियां अभी मेडिकल में हैं कुछ बच्ची इंजिनियरिं कर रही हैं कुछ बीएड कर रही हैं कुछ अभी ग्राजुएशन में है, कुछ 12th में है, कुछ 10th में है, अलग-अलग जिसकी जहां से प्रॉप आउट है, वही से उनकी education पंटे. और ये सभी वो बच्चिया हैं, जिनके बाल बिवायातों ने रस्त करवाए गए, या फिर रुखवाए गए, ये वो बच्चिया हैं. और हम कोशिश करते हैं, हाला कि हमारे पास funding system बहुत limited है, तो कुछ लोग sponsor करते हैं, बच्चियों का education, हाला कि sponsors बहुत कम आते हैं, चाइड मैरेज की victims को support करने के लिए, तो हम, हमारे जो trustees हैं, बोर्स में support करते हैं, बोर्ड मेंबर्स हैं, बोर्स सपोर्ट करते हैं, मैं जो अर्ण करती हूँ, मेरा सारा इसी में जाता है, कि हार बच्ची education से link हो, और किसी में किसी रूप में, उसकी education नहीं रूप यार रूप पही, वो अच्छा career बना के अपने पैडों पर खड़ी हो जाए, उसकी बाद, उसकी life में शायद मुश्किल है कम, आपके introduction के दुरान, एक बात मैं बताना भूल जाता हैं हमारे शोताओं को, कि कृती जी के जो काम है, वो इतनी सम्मानित हुई हैं अपने काम के लिए, कि अब उनके बारे में, CBSC की किताब में भी include किया गया है एक chapter में, तो अब देश के बच्चे इनके बारे में पढ़ेंगे, और जानेंगे कि किस तरह से, ये समाज में एक बड़ा परिवर्तन लाने की कोशिश कर रही है, तो कृती जी मेरी तरफ से भी salute है आपके efforts को, क्योंकि अपनी career को, अपनी जवानी को side में रख कर ये काम करना कोई छोटी मोटी बात नहीं है, आपने अपना पूरा जो youth है, वो इसी पर target कर दिया है कि देश में समाज में बदलाव आए, और इसके लिए आपकार कर रही है, आपको कई जगे सम्मानित भी किया गया है देश-विदेश में, BBC ने कृती जी को एक बार top 100 most influential women में भी शामिल किया था, तो इस तरह के देश-विदेश से इन्हें सम्मान हसिल हुए है, और मैं इसलिए भी ज़ादा proud हुए इनके लिए, क्योंके ये मेरी ही मातर भूमी को बिलॉंग करती है, और हम सभी जानते है राजस्तान में कि बाल विवा एक बहुत बड़ी समस्या है यहाँ पर, सोशल लेवल पर, कोई एक ऐसा कदम जिसके कारण बाल विवा कम हो जाएंगे या खत्म हो जाएंगे, कोई भी स्टेप्ट, देखे, गवर्मेंट की लेवल पर हम बहुत सारी चीज़े कर रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि कानून में कुछ और बडलावाई, ताकि कानून और मर्जबूत हो, ताकि बाल विवा हो ही नहीं पाएंगे, लेकिन मेरी जो इच्छा है, वो समाज से अभी जादा मैं अपील करूँ, मैं इतने साल की एक्सपीरियंस में, अपनी पूरी जिंदगी की एक्सपीरियंस में, मैंने एक चीज को समझा था, वो यह है, जब कोई लड़की जन लेती है, तो उसी के साथ जन ले लेता है एक डर, वो है जेंडर का डर, और ये जेंडर का डर, आपको बहुत सारी चीजों में देखने को मिल जाएगा, जैसे जैसे वो बड़ी होती जाती है, वैसे वैसे ये डर बढ़ता जाता है, ये डर आपको दहेश प्रथा में देखने को मिल जाएगा, ये डर आपको सेक्शिल ओफेंस में देखने को मिल जाएगा, यह डर आपको बादविवा की रूप में देखने को मिल जाएगा, यह डर आपको छेड़-छाड की रूप में देखने को मिल जाएगा, हर जगे जहां पर एक लड़की खड़ी है, उसको हर जगे यह डर मैसूस होगा, क्योंकि जिस समय उसका जन्ब होता है उसे समय यह जैंडर का डर जन्ब लेतेता है। और उसके बाद प्रॉब्ल्म यह होती है कि हम लोग सब कुछ सिक्षा देते, सारी शिक्षा देते हैं, लेकिन हम यह नहीं सिखाते हैं अपनी बेटियों को, कि हमें अज़स्ट कहां करना और हमें अपनी आवास कहां उठानी है आवास कहां बूलत करें अभी का जो सिनारियो है उसमें देखने को यह मिल रहा है कि हम लोग एड़स्ट वहां करते हैं जह हमको वेरोध करना चाहिए, आवास उठानी चाहिए, वहां तो हम एड़स्ट करके बैठ जाते हैं और जहां आपको बिल्कुल विरोध करना चाहिए, वहां पर हम लोग विरोध करने लग जाएंगे। यह बहुत जरूरी है कि हम यह समझें, कि एड़िस्मेंट कहां करना है और विरोध कहां करना है। अपनी लक्षमन रेखा हमें खुद तय करनी है कि इस लक्षमन रेखा तक मैं एड्जिस्ट करूंगी लेकिन इस लक्षमन रेखा को जैसे ही कोई क्रॉस करेगा मैं आवाज उठाऊंगी मैं विरोद करूंगी इसलिए बहुत ज़रूरी है कि यह जैंडर का दर मिठें और सा जहा सके कहां आवाज उठानी है और कहां एड्जिस्ट करता है यह हमारी शिक्षा दिक्षा में शामिल होना चाहिए और जहां तक यूथ की बात है मैं ऐसा समझती हूँ कि यूथ ही एक ऐसा यूथ ही एक ऐसी कैटेगरी है जो देश क्या आप पूरे संसार को बदलने के यूथ ही एक ऐसी कैटेगरी है जो पूरे देश पूरे विश्व यहां तक की पूरे यूग को बदलने की शंपना रखता है इसलिए कोशिश कीजी अपना टार्गेट बनाए अपनी स्केल्स और अपने इंट्रेस्ट को ध्यान में रखते हुए अपना टार्गेट बनाए अपने कमजोरियों पर काम कीजिए और अपनी स्ट्रेंट्स को बढ़ाए और सबसे इंपॉर्टन बात जो बहुत ज़रूरी है खुद के साथ या किसी भी अपने आस-पास किसी के साथ भी न तो सोशन कर दिये और अगर किसी के साथ सोशन हो रहा है तो उसे बचाने में मे ज़िए तो श्याद हम सोने की चडिया जो हमारा देश हुआ करता हम हम उस सोबी वापस जाएंगे और एक ऐसा देश बना पाएंगे जहां कहीं सोशन न हो और हमारा देश देश के बच्चे, महिलाई, युगा, सब बिना किसी सोशन के एक ऐसे आसमान नोडान भर सकेंगे, जहां किसी भी तड़ा की बेडिया ना हो, ना बाल विभाद की, ना जेंडर की, और ना ही किसी और तड़ा की समस्या, और बच्चे आगे बढ़ें, बढ़ पाएंगे, और सवन्निम भारत को हम एक चनल न सी स्थापित कर बाएंगे, जब आप बाल विभाद रोकने जाती हैं, तो कभी आपको सेक्यूरिटी रिस्क नहीं लगा, कि कहीं पर आपको कोई सेक्यूरिटी को थ्रेट हो, क्योंकि मोस्ली बाल विभाद जब लोग एखटा हुए हैं, त कि जहां है बात रुकवाने और बाल विवार निरस्त की दोनों ही तरह के मामलों में त्रेटिनिंग और अटैक्ष दंगी और हमले हमें झेलने पड़ते हैं मुझे अपने खाने में एकने बरेट फास्ट लँच डिनर में मिले नहीं मिले लेकिन मुझे ट्रेटिंग जरूर मिल जाती है हर किसी केस में जिस केस में ट्रेटिंग नहीं मिलती है मुझे लगता है ये केस इंट्रेस्टिंग नहीं है लेकिन मैं उस समय लोगों को यही कहते हूँ कई बार हमले भी हुआ है किदिनाब करने के पूल की कोशिश की गई है, कई बार fake cases create कर देते हैं, कि यह आएगी यहाँ पर इसको यहीं पर गार देंगे, इस तरह की situations भी कई बार देंगे, तो उस मोमेंट पर मेरा हमेशल से यह गहना है, कि जाप और आखिस आएगा, मार सके ना पूरी, जनम से लेकर आज तक वही मुझे बचा रहे है, मेरे इश्वर मुझे बचा रहे है, और जब तक उनके कहे नुसार जो चाहते हैं, उनका जो लक्ष है, जब तक मैं उसको पुरा नहीं कर देंगे, मुझे पता है, मुझे कोई भी मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता हूँ, साथ में इश् इंस्टिंक्ट यूज करती हूँ कि जब कोई केस आता है तो हम यह भी पोशिश करते हैं, प्रॉस वेरिफाय करते हैं कि केस जन्य है या नहीं, बहुत सारी चीज़े हम लोग लेकर चलते हैं, हमारे कुछ फॉलिंटियर्स ऐसे भी होते हैं कि जिन्कों हम लोगो के सामने नहीं लाते हैं, जो हमारे के थरे से इंफॉममर होते हैं, हमारे सपोर्ड विट्मिस को नहीए पचा सकते हैं. तो मैं उस मोमेंट पर हमेशा यही कहती हूँ, कि आप मुझे एक बार मार सकते हूँ, दूसरी बार मारने की ताकत किसी में दोगे, लेकिन आप मुझे तब तब मारोगे जब तक मैं दस को बचाता हूँ. So this is all, वो जब तक मुझे मारेंगे तब तक मैं दस को बचाता हूँ, और मेरी संख्या बढ़ती जाएगी, संख्या मैं कोशिश कर रही हूँ कि जितनी मेरी ओम्र हो, उससे चार गोना जादा मेरी संख्या हो, वो संख्या जिसमें मैंने बच्चों को बचाया हो, बच्चों क मेरी हमेशा से इच्छा यह है कि बाल विवा, जो है, उससे एक जगे दिखे, वो हुइ किताबों, जिस तरह सतीप्रधा आप देखने को नहीं मिलती, वैसे बाल विवा भी कहीं देखने को नहीं मिले, उससर्फ किताबों में मिले, हम यह पढ़े कि हाँ एक समय ऐसा हुआ करता था कि माल विवा हो तिद अब न कोई बाल विवा दिखे नहीं कोई बाल विवा पेड़त दिखे जो पेड़त हो उनका बाल विवा निरस्टूप और नर्वासित हो और एक नई जिंदगी एक गोल्डन अपॉर्चन की गोल्डन लाइफ हो तो थांक यू सो मच डॉप्टर कृती अपना मुल्यवान समय हमें देने के लिए बहुत अच्छा लगा आज आप से बात करके और मुझे पूरा यकीन है कि कई देश के युगा आपसे और आपकी जर्नी से इंस्पायर होकर देश में समाज में बदलाव लाने की कोशिशों को आ